Modi Surname पर टिप्पणी के मामले में Rahul Gandhi को सूरत सेशन कोर्ट से राहत नहीं मिली है। सजा पर रोक लगाने की याचिका को आज कोर्ट ने खारिज कर दिया है, जिसको लेकर कांग्रेस ने साफ कहा है कि इसके खिलाफ अब वो High Court का दरवाजा खटखटाएँगे। कांग्रेस ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक बार फिर भारतीय अदालतों पर भरोसा जताया है। देखते हैं ये रिपोर्ट। Modi Surname मामले में सूरत की अदालत ने राहुल की याचिका को खारिज कर दिया है। राहुल ने निचली अदालत की सजा पर रोक लगाने की मांग की थी। इस पर कांग्रेस ने कहा है कि जजमेंट को जल्द ही चुनौती दी जाएगी। वरिष्ठ वकील और कांग्रेस नेता Abhishek Manu Singhvi ने कहा कि भरोसा है कि High Court या supreme court सूरत के सत्र कोर्ट की गलती को सही करेगा। जजमेंट के दूसरे पार्ट में कहा गया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मानहानि हुई, लेकिन वो तो इसमें पक्ष ही नहीं है। पीएम मोदी ने कभी इसको लेकर शिकायत भी नहीं की। सिंघवी ने आगे कहा, मैं अखिल भारतीय स्तर का नेता हूँ तो आप दो साल की सजा देंगे या फिर चर्चा करेंगे, ये गलत है कि नहीं? मैं आपको गाली दूँ तो आप शिकायत करेंगे ना? Rahul Gandhi ने जो तीन नाम लिए उनमें से तो किसी ने शिकायत नहीं की है। सिंघवी ने मीडिया से बात करते हुए फैसले को दुर्भाग्यपूर्ण बताया। उन्होंने कहा कि ये न्याय के मूलभूत आधारों का हनन है। Rahul Gandhi के बयान को गलत तरीके से पेश किया गया। उन्होंने कहा, ओबीसी वर्ग ने समझ लिया है कि पीएम मोदी उनके नाम को भुनाने की कोशिश कर रहे हैं, इसका उल्टा असर हो रहा है। सिंघवी ने आगे कहा कि Rahul Gandhi की आवाज बंद नहीं होगी, वो जनता की अदालत में अपनी बात कहते हैं। उन्होंने ना गलत कहा है ना कहेंगे। हम पर डराने धमकाने का कोई असर नहीं होगा। आपको बता दें कि 23 मार्च को सूरत की निचली अदालत ने बीजेपी के विधायक पूर्णेश मोदी की दायर आपराधिक मानहानि के मामले में राहुल को दो साल की सजा सुनाई थी, जिसके फौरन बाद उनकी लोकसभा सदस्यता को रद्द कर दिया गया था। dblive ki report.